Hello guys, welcome to my channel TipskakhajanaInHindi। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जिन्हें आप यूज़ करके अपने काम को आसान कर सकते हो और साथ ही साथ पैसा भी बचा सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए, पहली टिप्स हमारी होगी नेल कटर को लेके। और जब भी हम नेल कट करते हैं तो फ्रेंड्स हमारे नेल इधर उधर बिखर जाते हैं और वो किसी के पैर में आ जाते हैं, तो ये भी बहुत गलत बात होती है। तो देखिए, हम इसको किस तरह से यूज़ करने वाले हैं ताकि ये हमारे बिल्कुल भी नेल इधर उधर ना बिखरे। तो हमें क्या करना है, इस तरह का ये लेना है फॉइल पेपर और इसको देखिए हमें इस तरह से इस पर लपेट लेंगे। तो बहुत ही यूज़फुल है, आप इस ट्रिक का ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। और देखिए इस तरह से हमें ये अच्छे से लपेट लेना है। और लपेटने के बाद देखिए अब हम नेल कट करेंगे तो ये बिल्कुल भी बाहर नहीं गिरेंगे। देखिए इस तरह से देखिए हमने एल्युमिनियम पेपर से अच्छे से इसको पैक कर लिया है तो ये नहीं गिरेंगे। और अब हम देखिए नेल कट करने के बाद इस पेपर को हमें निकाल लेना है। इस तरह से जो भी हमारे नेल होंगे वो इसी में जमा हो जाएंगे। और देखिए इस तरह से हम ये बाहर फेंक सकते हैं। देखिए तो ये बहुत ही यूज़फुल है, आप इस ट्रिक्स का ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। और अगली टिप्स हमारी होगी देखिए खलबट्टे को लेके। और जब भी हम मसाला कूटते हैं तो देखिए उछल के बाहर आ जाता है। तो इसके लिए देखिए हमें क्या करना होगा, हम लेंगे एक पन्नी। तो इस तरह से हमें ये पन्नी ले लेनी है और देखिए इसको इस तरह से हम पहना लेंगे। और देखिए इस तरह से हमें इसको कर लेना है और जो भी ये इसकी एक्स्ट्रा है वो हम इसके नीचे लगा देंगे। तो अब हमारा ये बिल्कुल भी मसाला बाहर नहीं गिरेगा। देखिए इस तरह से हम इसको कूट सकते हैं। तो ये बहुत ही यूज़फुल टिप्स है फ्रेंड्स, आप इसका ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। और अगली टिप्स हमारी देखिए बच्चों के लिए बहुत ही ख़ास है। और देखिए जब भी बच्चे कवर लगाते हैं तो उन्हें कवर को कट करने के लिए देखिए कुछ चाहिए होता है, या तो वो कैंची यूज़ करते हैं या फिर चाकू। तो ये बराबर में या फिर फटाफट से नहीं करता है। तो इसी के लिए देखिए हम एक बहुत ही यूज़फुल आइडिया लेके आए हैं। हमें क्या करना है, इस तरह की कोई कंघी ले लेनी है और देखिए इस तरह से हमें ये ब्लेड को लगा देना है इसके ऊपर। तो इतना हमें बाहर रखना है ब्लेड को। और देखिए मैं इस तरह से ये लगा देती हूँ। तो आपके पास अगर कोई भी एक्स्ट्रा कंघी होती है या फिर ऐसे ही वेस्ट कंघी होती है तो आप उसमें इस तरह से लगा के आप परमानेंट रख सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही यूज़फुल है। और देखिए इस तरह से हमने ये लगा लिया है। और लगाने के बाद देखिए मैं आप, आपको कट करके बता देती हूँ कि कितनी इजली से ये कट हो जाता है।
तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से ये कट हो रहा है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम उनके बच्चों के प्रोजेक्ट होते हैं या चार्ट वगैरह कुछ भी अगर कट करना हो तो हम इस तरह से कट कर सकते हैं। और देखिए हम फॉइल पेपर को भी इससे कट कर सकते हैं। देखिए बहुत ही आसानी से ये कट हो जा रहा है। तो आप इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हो, बहुत ही यूज़फुल है फ्रेंड्स। तो आपको ये टिप्स ज़रूर पसंद आई होगी। और अगली टिप्स हमारी देखिए इस तरह के पानी को लेके होगी। जब भी हम दाल भिगोते हैं या चावल भिगोते हैं तो इसका पानी हम क्या करते हैं, फेंक देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें ये फेंकना नहीं है। हम क्या करेंगे, एक बाउल में इसको पानी को इकट्ठा कर लेंगे और ये पानी बहुत ही यूज़फुल होता है और इसका पानी हम पेड़ पौधे में या गमले में डाल देंगे तो उनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है। तो आप इस तरह से इन पानी को वेस्ट ना कीजिए। तो ये एक बहुत ही यूज़फुल है, आप इस पानी का यूज़ कर सकते हो। और अगली टिप्स हमारी देखिए देखिए जब भी हम दाल उबालते हैं तो हम क्या करते हैं, कुकर को बंद करके गैस पे चढ़ा देते हैं और उससे क्या है, ये जो सीटी आती है तो उससे हमारा कुकर बहुत ही गंदा हो जाता है और इसका जो साइन होता है ढक्कन का वो भी चला जाता है। तो देखिए हमें क्या करना है, हमें लेना है ये एल्युमिनियम पेपर और पेपर को देखिए हम इस तरह से लगाएंगे। लगाने के बाद अब हम सीटी को वापस रखेंगे। रखने के बाद जो भी ये एक्स्ट्रा है इसका वो हम कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल है, मैं इसको ट्राई करती हूँ इस तरह से, जिससे क्या है हमारा ये ढक्कन और कुकर बिल्कुल नहीं ख़राब होता है। तो देखिए इस तरह से हमने ये लगा लिया है और अब देखिए मैं इसको बंद करके चढ़ाऊंगी गैस पे और जब तक सीटी आएगी मैं आपको बताऊंगी कि ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा फ्रेंड्स। तो ये बहुत ही यूज़फुल है, आप इसका ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। तो देखिए हमारी ये सीटी आने वाली है और अब आप देखिएगा कि ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जो भी इसका पानी है वो सारा इसके ऊपर ही रह जाएगा और कुकर एकदम है जैसे जैसे ही रहेगा। तो फ्रेंड्स इसका आप ज़रूर से यूज़ कीजिएगा, ये बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये बिल्कुल भी नहीं ख़राब हुआ है। मैंने आपको ट्राई करके दिखाया है ताकि आपको ये यूज़फुल लगे और आप इसको ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। और अगली टिप्स हमारी देखिए इस तरह की लोहे की डिब्बी को लेके होगी और इसमें जो पेस्ट होता है, बच्चे जो प्रोजेक्ट वगैरह बनाते हैं तो इस तरह की ये डिब्बी आती है और मेरे बच्चे ने मुझे ला के दी थी कि मम्मा ये खुल नहीं रही है, मुझे इसको खोल के दो। तो देखिए मैंने उसको बताया कि अगर आप इस तरह की अगर कोई डब्बी हो तो आप इस तरह से खोल सकते हो। देखिए तो इस तरह से अगर आप पत्थर पे मारोगे तो ये ऊपर आ जाएगा और बहुत ही आसानी से हम इसको देखिए खोल सकते हैं। तो बहुत ही यूज़फुल है, मेरे बच्चे को भी ये टिप्स बहुत ही यूज़फुल लगी। तो आप इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हो। तो आई होप ये भी आपको पसंद आया होगा। और अगली टिप्स हमारी देखिए देखिए खीरे को लेके होगी। और खीरा क्या है, जब हम कट करते हैं तो हमें कभी-कभी क्या होता है कि हम खीरा पूरा कट करते हैं और हमें आधे की ही ज़रूरत होती है। तो अगर आपको देखिए आधे की ज़रूरत है तो आप इस तरह से कट कर लीजिएगा और ऊपर का जो ये पार्ट होता है वो आप क्या है थोड़ा ज़्यादा कट कर लीजिएगा। तो देखिए मैंने इस तरह से ये कट किया है क्योंकि मुझे आधे की ही ज़रूरत थी। तो अब मैं इसको देखिए किस तरह से रखूँगी तो ये बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। तो इसको मैंने लगाना है टूथपिक, तो आप इस तरह से ये टूथपिक लगा के इसको रख सकते हो। तो इस तरह की जो भी सब्ज़ी होती है जैसे लौकी वगैरह, तो आप इसको इस तरह से स्टोर कर सकते हो, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होते हैं। तो आई होप ये वाली टिप्स आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगली टिप्स हमारी देखिए हरी मिर्ची को लेके होगी। और हरी मिर्ची कभी क्या है कि ज़्यादा लेके आ जाते हैं और हम उसको रखते हैं फ्रिज में, तो अभी सर्दियों की वजह से क्या है फ्रिज में भी वो ख़राब हो जाती है। तो हमें देखिए इसको किस तरह से रखेंगे, तो हमें क्या करना है, इसकी जो ऊपर की डंडी होती है पहले हम इसको निकाल लेते हैं। और निकालने के बाद देखिए हमें क्या करना है, देखिए इस तरह की जो मिठाई की डब्बियाँ होती है मैं इसको बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ, मुझे ये बहुत ही यूज़फुल लगती है। तो मैं देखिए क्या करती हूँ, इसको अच्छे से धो लेती हूँ और धोने के बाद इसको सुखा के रख देती हूँ। जब भी हमें ज़रूरत हो तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने ये लिया है टिश्यू पेपर, और आप चाहे तो कॉटन का कपड़ा या फिर जो थैली होती है कॉटन वाली, आप उसको भी कट करके इस तरह से इसमें लगा के डिब्बी में, और फिर आपको इस तरह से हरी मिर्ची डाल देनी है। फिर आप देखिए टूथपिक को डाल दीजिएगा तो आपकी ये मिर्ची बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगी। आप इसका ज़रूर से यूज़ कीजिएगा, आपको बहुत ही यूज़फुल लगेगी। तो फ्रेंड्स अगली टिप्स हमारी देखिए, तो देखिए मैंने लिए हैं ये पुराने दिए, और मेरा जो ये अदर किसर है और हम इसको छीलने में भी यूज़ लेते हैं, आलू खीरा, तो ये क्या है ख़राब हो चुका है, ये बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। तो अगर आपके भी इस तरह से हो जाए तो आपको क्या करना है, ये पुराने जो दिए पड़े होते हैं हमारे पास वो हम देखिए इस तरह से करेंगे तो ये इसकी जो धार है वो वापस बनने लगेगी। आप इस तरह से इसको यूज़ कर सकते हो। तो आई होप आपको ये वाले टिप्स पसंद आए होंगे, और अगर आपको पसंद आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसे यूज़फुल टिप्स लेके। तो friends bye bye, take care, thank you for watching my video.